टार ना हिए जए नमस्कार दोस्तों मैं विराड चोदरी श्वागत आपके अपने इटूब चल्म कमांड लोकेट में दोस्तों कई बार आप सबी अभी परजेंट टाइम में कई बार मेरे से बोलते हैं कि सर आपकी तैयारी केसी थी तो आज मेरे साथ में सबस्क्राइब कर तो बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सरा आप काफी मोटिवेट करते और आपके वीडियो में आपको काफी बार बता चुका हूँ और किस किस परिष्थितियों में कि आप सभी को बता दूंकिकी किसी के बीघर की परिष्थितियां अनुकूल नहीं होती ह परिष्टितियों से आपको लड़ना पड़ेगा अगर जिन्दगी में सफल होना है इसलिए अध मेरे साथ में और मेरे दोस्ताती उनको भी आपको बताएंगे कि उन्होंने तैयारी केसी की पिस परकार से पढ़ाई की थी बहुत सारे बचे यह भी बोलते हैं कि सरे हम प्रा मैंने तो काफी बता चुका तो इसलिए मैं आपको लाश्ण बताऊंगा मेरे साथ में पंडी जी यह जोती भाई है दोनों इन्हों ने भी SSGD मेरे साथ में इन्हों ने फाइट की ती उसके बाद में ट्रेनिंग साथ में किये हैं और एक हिसाथ ड्यूटी कर रहे हैं तो अगे जाके कितनी आपको मेहनत करनी है कि इससाब से इन्हों ने मेहनत किती क्योंकि कंपिटिशन में ज्यादा फरक नहीं आया था हमारे टाइम भी 83 85 84 नंबर लाएं हम दी और अभी भी उतने लाने है और कंपिटिशन दिन बढ़ता जा रहा है तो लेकिन आपके लिए आ जोस्तों सबसे पहले तुम्हें भाई धरम को बहुत-बहुत बधाई देना चाहूंगा जो यह आप लोगों के लिए वीडियो बना रहे हैं अपना कीमती समय में से समय निकालके आपके मोटिवेशन के लिए इतना टाइम निकाल रहे हैं आपके लिए इसके लिए मैं भा पॉलो टेकनिक के लिए चला गया मैं हनुमानगड से पॉलो टेकनिक किया गोर्मेंट कोलेज में 2012 में पॉलो टेकनिक से मैं पास आउट हो गया उसके बाद इस्तिति तो सभी के घर के ऐसी होती है सभी को रोजगार के आओ सकता होती है तो मैंने सोचा कि उस टाइम मेरा ग गाउं में जैसे कंपनी से घर पे आता था तो लड़कों का जनून देखता था सुबह चार बजे पांच बजे रनिंग करते थे उसके बाद अलग से एक्सरसाइज करते थे तो मैं सोचता था यार क्यों ना हम भी इस चीज को करें फिर धीरे मैं उनको देखता गया लगबगे एक महीने देखा फिर उसके बाद थोड़ा वो टाइम बड़ा तो मुझे भी लगा कि मुझे भी यह सब करना चीए मेरे एक दोस्त थे घाओं का जो फोट की तयारी कर रहा था मैं बोला मेरा भी कोई बढ़ति आया खुर्म लगाना क्योंकि मेरे को फोट के बारे में नोलेज नहीं थी तइस टाइम धैसे पहुत है तो में उसको बोला फारम जैसे उस टाइम 2015 में ऐसे सी का बहच आया उसी ने मेरा घर से डोकुमेंट लिया क्योंकि उस टाइम में गर पे नहीं था डोकुमेंट लिया उसी ने मेरा फारम लगा दिया उसके बाद वो बोला कि पंडरजी मैंने तुमारा फारम लगा दिया है अभी वेकेंसी का टाइम है 10-15 दिन आप रणिंग का तियारी कर लो मैं बोला ठीक है मैं जहां भी अपना कंपनी से गंटे बरका जैसे भी टाइम मिलता था मैं अपना समय निकाल के दोड़ता था कभी 5 किलो मेटर कभी 2 किलो मेटर ऐसे एड़ेस्ट करके मेरा फिजीकल दिली में मेरा फिजीकल हो गया तो फिजीकल को मैं उषर दाइम मेरा फिजीकल इतना आचा नहींते कि हांकि तैहारी नहीं दे पहुरे थे लेकिन फिर भी 22 मिनट में पूरा कर लिया 5 किलो göz को अभी एक अलग से मन में हो गया कि यार, फिजिकल कर दिया, अब रिटन तो वह बोला, तुने फिजिकल कर दिया, इतनी कम तैयारी में, तो नुक्त कर सकता है। अब उसका यह चोटा सा मोटिवेशन को मेरे बहुत अंदर में फील कर गया। मैं चलो ठीके मैं कोचिंग में तयारी करूँगा मैंने क्या किया जैसे एक्जाम का डेट टाइम किलियर हुआ मैंने दो महिने कंपणी से चुटिल दो महिने का लिव ले लिया कंपणी से तो कंपणी से लिव लेने के बाद क्या हुआ कि मैं कंपणी से छोड़ दिया उसके बाद मैं रेवाड से पढ़ता था उसके बाद तीन गंटे घर पर पढ़ता था और उसके बाद मेरा अच्छा था या अंदर से यार पंड़ी तुम्हारा एक्जाम के लिए रो गया है लेकिन अभी जब होता है आदमी दो महिने की त्यारी करके लगता है फिर विश्वास नहीं हुआ यार मैं बोला चलो मेरे पास वो भेजो अगर वो जो आपने नेट से देखा है रिजल्ट का कोपी वेजो उसने मेरे पर नाम है फिर भी मेरे को यकिन नहीं हुआ उस रात पूरी रात नीद नहीं आया मेरे को मैं सुबह क्या हुआ जैसे दुकान खुला अफारम वाले का तो मैं तुरंत उसको फोन किया उसको नंबर बताया उसने बोला भाई हो गया है तुमारा पंड़ी एक मिनिट है मैं दो महीने तियारी किया है मतलब दो महीने में भी कोचिंग सेंटर का तो बीच में चुटी आ जाता है कितना लेकिन आप दो महीने में भी कम पचास दिन ही मानके चलो उसको और स्कोर क्या था आपका मेरा 85 नंबर आया इसमें अधर से ठानना है कि मेरे को एक स्टार्गेट सेट करना है कि हा मेरे को इस बरती में लगना है बस थोड़ा आदमी अंदर से कॉंपिडेंस लो सबसे पहले अगर वह हो गया उसके बाद कोई आपको रोक नहीं सकता नहीं जब आप सुरुआत में जब मतलब जब पहली बार पहली बार देखा तो मनी नहीं लगा उसमें मेरा मेरे को लगा यार कि यह तो देखा तो थोड़ा सा समझ में नहीं आया लेकिन जैसे दो तीन दिन का चार दिन का समय दिया उसके बाद अंदर से कॉंपिडेंस आने लगे हां मैं कर सकता हूं यह तो यह तो इजी है मेरे को सविक्षान लेना है कोई रोक नहीं सकता आपको सविक्षान को इस टाइम अपने जो में लगा रहां उसके बाद चलता रहा फिर मेरा मेडीकल के लिए मेरा को लेटर आ गया अब मेडिकल के लिए आ गया तो मेडिकल पहले कभी कराया नहीं था इसलिए थोड़ा उस टाइम थोड़ा डर फील हो रहा था एक पंडी जी एक यह भी बहुत सारे बच्छों को रहता है मेडिकल के समंदित की मतलब आपके कुछ गलती है तो भी निकाल देंगे नहीं है तो भी आपको doubt के हिशाब से आपको बाहर कर देंगे लेकिन sscgd में क्या है आप केस डाल सकते हो अगर आपको जबरदश्ची निकाल दिया तो अप एम से और किसी भी गुवर्मेंट होस्पिटल से किया है, उसके बाद आप यहां पर शुहां करों हाँ, उसके बाद यह करो इस मिर्क मैं स्सू में मोटेयं और प्रोब्लम तो हम थाई मतलब किसी भी चीज़ को पंडी जी ने भी गलती किया हुए पहर्ट तो यह मैं बताना चाहूंगा क्योंकि उस टाइब मेरे को फोज के बारे में बिलकुल नौलेज नी थी मैं फोज के लिए बिलकुल नया था तो मेरे दोस्त नहीं फारम डाला उसने भी क्या क्या मेरे डोकुमेंट है जो अपना जो सेंटर होता है उसी को दे दिया और तू अपने हिसाब से बर दे लेकिन वह गलती है आपको यह चीज को वीडियो देखना है जानना है कि किसका क्या बेनिफिट है किस स्पोर्स क्यासे काम कर रही है और जिसमें आप इच्छों को उसमें मैं घर पे आया घर को बताया अगर वाले बहुत अच्छी बात है उसके बाद मैं अगले दिन से हमारे जनर्नल में 79 से कुछ में 79 वाले और 80 सबसे कम BASP का था मेरा लेकिन मेरा क्या हुआ तो मेरे 85 नंबर थे मेरे को CISP बाकी हर फोर्स मिल रहा था सिरफ NIA को छोड़े लेकिन क्या था कि मैं मैंने फोर्म गलत भरा हुआ था इसलिए मेरे पास चोईस का उप्सन नहीं था मेरा फिर चेंज होता नहीं एक बार जो आपने चोईस डाल दिया जो मिल गया फोर्स वही मिलेगा आपको अभी हम खुश से भी यह नहीं कि आपके न मिलता है आप तैयारी करते हैं एक बर महनत करो गया दुवारा आपका महनत करने का मन नहीं करेगा लेकिन आप इसलिए बोलते ही आप अच्छे मतलब अभी तो आपको तो लोगों को सब नोलेज हो रहा है और फिर भी धरम जैसे भाई एक विराट कमांडो जैसे भाई सब्सक्राइब करेंगे और हमारी वाले उनको बताओ ने मैं नए दोस्तों को बताना चाहूता हूं हमने 50 50 दिन में 60 दिन में यह किया 85 मार्स लेकिया हैं आप जरूर करोगे क्योंकि जितने आप जो आप एडवांस आ रहे हैं लड़के हमसे ज्यादा माइंड वाड़े है हर चीज का नोलेज है आपको आप कर सकते हो और करोगे हमारा कॉन्फिडेंस आप जरूर करोगे चलो जोती बाई आप तू बटा दे अपले मेरे नाम जोति प्रकास है मैं ओड convince खा भागे डिष्टिक का हो मैरा डिष्टिक नक्षण प्रवाईट है एसलिए है रिए जोड़ार मेरा प्रिया था इसलिए तोड़ा के tv चानके झील देखेस्ट थी पर मेरे गाउं में एक ग्राउंड हो सुबस हम जाके प्रोनिंग किया था ऐसे कि के लिए तरह साथ बहुत थे ज़्गा करो ऑगल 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 का था अज मि आट और तौसा दमी थे सुम मेल के कोचिंग सेंटर थे क्या वहां कोचिंग सेंटर जाते थे मैं इसे तेएर किया था और मेरा विश्वास भरसा भी था मैं भी ससी जीवडी लोगांगा इसलिए मैं फास्ट अप्शन दिया था inea स्टमेरे को पता भी नहीं था सीरी एस्ट में फास्टेशए दिया स्टमेर कैसल था सफित हमें फैसे शुट्ट में मेरा ऊनेटानिम ने हुआ उसके बाद मेरा प्रीटिंग हुआ उसके बाद मेडिकल हो हम एससे अले किसा इससे तेयर किया था भाई मैं घर में था उसी टाइम रियल्ड आ गया उसी टाइम देखके मेरे को खुस लगा मेरी टिलिस्ट जागे पर दो महिने का दो महिने के बात इसे भी आ गया पोई मेरा पोस्टिंग लेटर आ गया मेरा बगल में था वह से जोइनिंग किया और उसके बाद में जब जोइनिंग किया ट्रेनिंग से खतम करके 15 दिन जब आया घर में बहुत बढ़िया लगा बहुत हां कुसी का महल था घर वालों भी बहुत खुश थे उसी टाइम सभावी के हां एक बार उडियां कुछ अरे नहीं यार उस बस कॉटिंग कर दो